स्टाफ नियुक्ति प्रतिक्रिया में विलंब होने की विरोध में अनिश्चितकालीन अनशन पर बैठे आमबाड़ी चाय बागान के युवक। बानरहाट थाना अंतर्गत आमबाड़ी चाय बागान में स्टाफ के तीन रिक्त पद होने के कारण प्रबंधक द्वारा नियुक्ति को लेकर एक सूचना गत 2019 में जारी किया गया था। सूचना अनुसार चाय बागान में अनेक शिक्षित शिक्षित युवक ने उक्त रिक्त पद के लिए आवेदन किया था। परीक्षा दिनांक 28 अगस्त 2020 डीबीआईटीए में हुआ था, जिसका रिजल्ट 8 फरवरी 2022 में निकला, जिसमें से तीन युवक दिनेश शर्मा, प्रताप सिंह एवं अभिक सरकार उत्तीर्ण हुए थे, जिसमें अभिक सरकार की डॉक्यूमेंट में त्रुटि होने के कारण नियुक्ति नहीं मिली थी। लेकिन दो युवक दिनेश शर्मा एवं प्रताप सिंह का पूरे कागजात वेरीफाई किए जाने के बाद भी आज तक उन्हें नियुक्ति पत्र नहीं मिलने के कारण आज सोमवार से लगातार अनिश्चितकालीन भूख हड़ताल पर ये दोनों युवक बैठ गए हैं। दिनेश शर्मा एवं प्रताप सिंह ने बताया, गत 2020 में स्टाफ की परीक्षा में उन्होंने उत्तीर्ण किया था, लेकिन चाय बागान प्रबंधक की ओर से आज तक उन्हें नियुक्ति पत्र नहीं दी गई है। जब तक हमें नियुक्ति पत्र नहीं मिलता तब तक हम लोग आंदोलन यथावत रखेंगे। चाय बागान के प्रबंधक अमिताभ झा ने बताया, नियुक्ति प्रक्रिया अनुसार तीनों का कागजात वेरीफाई किए जाने के लिए मांगा गया था, जिसमें एक का कागजात गलत होने के कारण यह विलंब हुई है। डीबीआईटीए द्वारा पुनः परीक्षा कराने का निर्णय के लिए नियुक्ति पत्र नहीं दे पाए हैं। इधर अनशनकारी दिनेश शर्मा का भाई विकास शर्मा ने बताया, यदि एक का डॉक्यूमेंट गलत पाया गया है तो नियुक्ति पत्र रोकना ठीक नहीं है। जो एक पद रिक्त है उसके लिए परीक्षा लिया जाए एवं अन्य दो को यथाशीघ्र नियुक्ति पत्र दिए जाने की मांग किया। आज सुबह से ही दोनों ने अनशन शुरू किया है। शाम से दोनों आवेदनकारी साथ में नीलम शर्मा एवं गौतम कामी ने धारावाहिक दिन के संकेतिक धरना शुरू किया है। उन्होंने बताया, यदि उनकी मांग को तीन दिनों तक पूरा नहीं किया गया तो वह अनिश्चितकालीन भूख हड़ताल पर जाएंगे। यह बता दें कि चाय ग्रा चाय बागान इलाकों के ग्रामीण इलाकों में खासकर चाय बागान में काफ़ी बेरोजगारी की समस्या देखी जाती है, जिसके।
के बाद में अ, वो एग्जाम में पास हुआ था बारह आदमी उसके बाद में बारह आदमी का भाईवा भाईवा लिया गया। उसके बाद में छः सात महीना ये बाईस में मोटा मोटी छः महीना पहले रिजल्ट निकल निकला निकल के आया। वो रिजल्ट में प- विजय शर्मा प्रताप सिंह और प्रताप सिंह ये दो लड़का का।